नमस्कार दोस्तों आपका अपने स्टेडी चैनल उद्य जदी क्लासेस में स्वाग आता है आज हमने इस चप्टर स्टाट कर रहा है चक्रिब्रती ब्याज यान की कमपाउंड इंट्रेस्ट इस टॉप एक से फृतिक परिक्षा में दो से तीन कोस्टन जरूर पूच जाते ह चली सबसे पहला हम इसके बेसिक नियम देखते हैं इसके बाद इसके गोस्तनों को सॉल्व करेंगे देखी चक्रिब्रती ब्याज कभी कभी उदार लिये गए धन को चुकता करने के लिए एक निस्चित अब्दी तै कर ली जाती है एह अब्दी प्राया बारसिक अधवा च्छे माई अधवा ती माई होती है इसा अब्दी की समथ के बाद बैयाच को मृअ धन में जोडने पर बना मिसर धन अगली अब्दी के लिए मृअ बन जाता है प्रतेक अब्दी के लिए यही प्रक्रिया दोर आई जाती है यस उसने प्राप्त मिस्रधन ही किले मिस्रधन कहल की शौन में किलें मुंशरदन और इसको इसको जितना ब्याज आया उसको एक निश्चे समय के बाद मूलधन में जोड़ देंगे तो जो नया मिस्रधन आया हमारा उस पर जो ब्याज लगेगा उसे हम चक्रिवर्थी ब्याज बोलेंगे चलिए इसके फॉर्मूले देखते हैं देखी चक्रिवर्थी मिस्रधन निकालने के लिए सूत्र यानि कि जब हम चक्रिवर्थी ब्याज पूचा गया हो सबसे पहले हम चक्रिवर्थी मिस्रधन निकालेंगे इसके बाद इससे हम मूलधन को माइनस कर देंगे तो हमारा चक्रिवर्थी ब्याज जाएगा हम चक्रि चक्रिबर्ती मिसरदन निकालेंगे इसके बाद उस से मुल्धन को माइनस कर देंगे तो js 260 сложно इजी हो जाता है calculation में पहले हम चक्रप्रति मिसादन निकालने इसका वाधिस से मुलधन को माइनस कर दे की चक्रप्रति मिसादन निकालने की फॉर्मूले थिमाणा मुलधन पी रोप है दर आर प्रतितर बारसिख तता समय एन वरस हो नमबर एक जब ब्याज बारसिक दय हो तब चक्रिवर्टी मिस्दन को फॉर्मूला क्या होगा P 1 प्लस R बटे 100 की पावर N R यहां पे दर है और N समय है सेकेंड देखिए जब ब्याज 6 माई दय हो तब दर आदी हो जाती है और समय दोगना हो जाता है तब चक्रिवर्टी मिस्दन कैसा निकालेंगे P 1 प्लस R बटे 2 यहां कि दरादी हो गई इन्टू 100 इसकी पावर 2 है यहां कि समय दोगना जब भी 6 माई का है दरादी और समय दोगना हो जाएगा नेक्स्ट देखिए जब आज 3 माई दय हो तब दर 1 चौता ही हो जाएगी और समय चार गुना हो जाकियों 12 माई ने में कितनी तीमाई होती है चार इसलिए दर 1 चौता ही और समय चार गुना तब चक्रिवर्टी मिस्दन क्या होगा यह को मिस्दन बोलते हैं इक्कॉल P 1 प्लस R बटे 4 इन्टू 100 एन की दर एक चौता ही इसकी पावर 4N यानि की समय चार गुना हो जाएगा नेक्स्ट देखिए जब समय एक परी में संक्या हो जैसे चार साई दो बटे तीन बर्स तथा ब्याज बारसिक देव तब चेकर बटे दी मिसादन का फॉर्मूला क्या होगा एक कॉल P इन्टू 1 प्लस आर बटे 100 की पावर 4N यानि की यहाँ पे हम पूर्णां को लेके हैं इन्टू 1 प्लस जो परी में संक्या है उसका दर में हम मल्टिप्लाइ कर देंगे बटे 100 नेक्ट देखिए जब याज की दर पहले वर्स आर बन प्रतिसर दूसरे वर्स आर टू प्रति सब तथा तीसरे वर्स आर थ्री प्रतिसर ठो तब चक्रिवर्दी मिमसर दन इक्वल क्या होगा P into 1 plus R1 बटे 100 into 1 plus R2 बटे 100 into 1 plus R3 बटे 100 नेक्ष देखिए माना कोई धन X रुपए N वर्सवाद दे है यानि कि N वर्सवाद देना है तो था ब्याज की धर और प्रितिसत बारसे खोद तो इस धन का बरतमान मूल क्या होगा X upon 1 plus R1 बटे 100 की पावर N हम इस फॉर्मूले का यूज़ करेंगे चलिए अब इसके कोस्टनों को सॉल्व करते है देखिए पहला कोस्टन 6,750 रुपए का 6,2 बटे 3,37 बारसिक दर से 3 भरस का चक्र बटी बयाज ग्यात कीज़िए देखिए मैंने बोला तो जब कोस्टन इस वाल करेंगे तब मैं बता हूँ को चक्र बटी बयाज हम डारेक्ट कैसे निकाल सकते हैं देखिए चक्र बटी बयाज डारेक्ट निकालने के लिए C i यहाँ आदि सब्सक्राइब निकालने का डारेक्ट फॉर्मूला होता इसमें हम पी की मूल दन रख दें और आर यान की दर और एन समय और इसको स्वाल्व कर लें तो चक्रिवड़ती व्याज हम डारेक्ट निकाल सकते हैं लेकिन यहां पर तोड़ी केल्कुलियसन कटें हो जाती इसलिए एक की हम पहले मिसरदन निकालते हैं इसके बाद हम मिसरदन से मूइल दन को मैनस कर देते हैं तो हमारा चक्रिवड़ती व्याज जाता देखीेमिसरदन का gets क्या होता है हम मिसरदन वालेHub फॉर्मुले करते हैं ज़िक आपको डारेक्ट फॉर्मूले सालू करना तो इसमें बैली उस्पूट कर दीजी और इसको सालू कर लिजे तो डारेक्ट चक्रवटती भी आजा जाएगा लेकिन मैं यहां पर मिस्र दन की फॉर्मूले से बता रहा हूं जैकर बाद आज निकाल प्लासग सर्टाइब नेशा फ्लास बन प्लस आर कितना है यह सही दो वट्टे तीन इसको करने हैं चेती अ ठार्रोट चाह और 20 वट्टे तीन धर हो गई 20 वट्टे तीन नीचे एंड्रेट और आने समय कितना थीन वर्ष ने इसको स्वह च्छारते हैं कि देख कैंसेल हो रहा है जीरो से जीरो और नीचे कितना हो जाएंगे देखिए दो से दो पन दस पांच ती पंदरह और प्लस एक है तो पंदरह एकम पंदरह और एक 16 वटे 15 अपर 3 तो देखिए इसको छहाजार साश्वाचास इंटू 5 तीए 15 क्रॉस मल्टिप्लाई 15 एकम 15 और एक 16 वटे 15 अपर 3 तो इसको में तीन वाल लिख लेता है 16 वटे 15 इंटू 16 वटे 15 देखिए इसको हम कैंसल करता है 5 से 5 तीए 15 पंदरह 5 से इसको कैंसल करता है 5 एकम 5 कितना बचा एक 17 पंच तीए 15 दो बचे 25 पचम 25 जीरो कितना 1350 फिर 5 से 5 तीए 15 तेरा सो पचास को देखिए 5 से काटेंगे 5 दूनी 10 तीन बचे 35 पंच सत पैंटीस और जीरो फिर 5 से 5 तीए 15 पंदरह 5 से पचम 25 हात आई दो बीस पांच चुक के बीस देखिए नीचे तीन तेर का नो नो तीए 27 27 दूनी 54 अब उपर क्या बचा 16 इंटू 16 इंटू 16 16 16 दूसो चपन 16 दूनी 32 यानि 32 कम दूस चपन मिल्टिप्लाय कर दे तुम्हार क्या जाएगा मिसा धना जाएगा तो एक यह दो से मिल्टिप्लाय करते हैं तो इच्छिंग 12 हाता यह दो पंज दस और एक दस और एक 11 हाता यह दो दूनी 4 और एक 5 तीन से तेच्छिंग 18 हाता यह ती पंज पंदरा और एक 16 हाता यह तीन दूनी 6 और एक 7 दो नो एक और 8 यानि कि हमारा क्या मिसा धन कितना आ गया आठ हजार एक सो बाण्व रोपा है हमें निकालना क्या है चक्रविरती ब्याज यानि कि C आई सी इक्टुल क्या होता ए माइनस पी यानि कि मिसरदान माइनस मूल दन तो मिसरदान हमारा कितना आया आठ हजार एक सो बान्व ए इससे हम मूल को माइनस कर देंगे तो देखिए नो से पांच चार ग्यारा ग्यारा से साथ चार साथ बचे साथ से छे यानि कि हमारा चक्र बढ़ती ब्याज कितना जाएगा 1442 रुपए हमारा अंसर हो जाएगा नेक्स्ट कोस्टन देखिए 16,000 रुपए का 10% बारसे दर से एक बरस का चक्र बढ़ती ब्याज क्यात कीजिए जबकि ब्याज प्रती 6 माई दे हो देखिए 6 माई की बात कर रहा है 6 माई में का होता है दरादी कितनी हो जाएगी 5% समय बरस दरादी होगी समय दुबना हो गया हमें नेकालना का चक्र ब्याज पहले मसरदन नेकाले इसके बाद करेंगे हम से मूलदन माईनिस कर देंगें चक्र बिड़ती में सब्सक्राइब क्या होता है पी यानि की मूलदन 16000 इंटू 1 प्लस आर यानि की पांच प्रिस्ट इसकी पावर आने याने की टू एक इसको सॉल्व करते हैं पांच एक हम पांच पांच दूनी दस बीस एक हम बीस और एक 21 बटे 20 की पावर दो यानि की 16000 इंटू 21 बटे 20 इंटू 21 बटे 20 इसको सॉल्व करते हैं दो जीरो से दो जीरो कैंसेल दूनी चार और चार चुक है 16 उपर 40 21 इंटू 21 कितना होता है चार से इक तालीस इंटू 40 दो इकी चार से से मल्टिप्लाइ करें चार एकम चार चार चुक के 16 हाता यह चार चुक के 16 और एक सत्तरा और एक जीरो है यानि कि हमारा चक्र बढ़ती मिसर देन कितना आया 17 जार 640 हमें निकालना क्या है चक्र बढ़ती ब्याज यानि कंपाउंड इंट्रेस्ट इक्कोल क्या होता है मिरसर दन से मूल दन मायनिस कर دیں 17,640 से 16,000 को मायनिस कर दे तो महारे चक्रिपरती ब्याज आएगा देखी इस से इसको मायनिस करें कितना आएगा देखी 0, 4, 6, 7 से 6 गा एक और एक से कुछ नियानि की 1640 रुपाय हमारे क्या जाएगा चक्रिपरती ब्याज देखिए नेक्स्ट कुस्षन एक लाग पच्चीस हैर रुपए का आठ प्रितिसत बारसिक दर से नौ महा का चक्रवर्ती ब्याज ग्यात कीजिए जब ब्याज तीमाई दह हो देखिए तीमाई की बात कर रहा है तो तीमाई दर क्या हो जाती एक चोताई यायनि कहें इड़र्वर्च किटना हो जाएगी 2 50 और समय कितना 4 गुना हो जाता देखिए सबसे पहले महा म में दिया इसको हम बरस में चेंज हैंगी 12 से भाग देंगेOUR देखिए एक बरस में 12 मा गया तीन बर्स और दर एक चौता यानि की दो प्रतिसर अब हमें का निकालना चक्र प्रति ब्याज सबसे पहले हम चक्र प्रति मिसर दर निकालना होता है यानि की मूलदन एक लाग पचीस जार इंटू बन प्लस आर दो पृतिसर बट्टे सो इसकी पहले निकी की तीन बर्स दो से दो पन दस पचास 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 और एक लाग पचास की पहले तीन एक लाग 25,000 इंटू 51,50 पाबर तीन है इसलिए हम इसको तीन वाल लेकेंगे देगी तीन जीरो से तीन जीरो कैंसेल पचम 25, 25, 125, 125 एक बार में कैंसेल उपर कितना बचा एक कावन इंटू 51, देगी एक कावन इंटू 51, जिसका मल्टिप्लाइ करने पहले जो आएक उसमें 51 कर देंगे, एक पाँच, पाँच से पाँच, पचम 25, एक पाँच दून दस, हाता ये एक कितना अगे हमारा पास 26, 26 सो एक इसमें 51 का फर से मल्टिप्लाइ कर दें, या डारेक्ट आपको एक कावन का क्यू व्याद है तो बो लिख सकते हैं, नहीं है तो ऐसे मल्टिप्लाइ कर लिजे, एक से करेंगे तो सहम जाएगा, पांस से करेंगे तो पांच, जीरो, पा 32 , 651 जी क्या है हमारा चेकर बिच्थि, निसर दन, 1862,יכ enabling निकाल ला है, तो मिसर दन से मूल दन को माइनश करदें, एक लाग 122651 घ्चाजहार, या जाल पताई कर देंगे, कितना हाईगा ? देखी एक पांच छे बारा में स्पांज गए साथ दो मेंस दो कुछ नहीं एक से कुछ नहीं कि कितना अगे हमारा चक्रवर्थी ब्याज साथ जार चैसो एकावन रुपए हमारा चक्रवर्थी ब्याज हो जाएगा देखी नेक्स्ट कुस्टन नो हजार रुपए का दस पिरतिसद बारसिक दर बर दो बरस चार माह का चक्रवर्थी ब्याज कितना होगा जबकि ब्याज बारसिक दय हो यानि कि दर दस पिरतिसद और समय कितना दिये चार बरस स्वरी दो बरस चार माह तो यानि कि दो बरस पू कि धूच है पाली कि डाफ कि समय सब्सक्रिप और मुझेल मूझ कर रहा है इसलिए आशले दर नहीं होगी यहां पर मामने दिया तहें इसलिए इसके बर्स में चेंज कर लिया सब कि सबसे पहले हम चेकर बढ़ती मिसे दन निकालेंगे मूल दन इंटू बन प्लस दर दस समय कितना है दो साई एक बढ़ती तीन यानिक इस तरह का है तो हम पूर्ण नंग को हैं लेकेंगे दो और इंटू बन प्लस परिमे संख्या इसका दर में मल्टिप्लाइ कर देंगे तो हमारे क्या जाएगा चेकर बढ़ती मिसे दन आ जाएगा जब भी इस तरह से आए तो हम जो पूर्ण नंग जो है उसको यहां लेकेंगे और जो परिमे संख्या उसका हम दर में मल्टिप्लाइ कर देते हैं तो देखिए इसको सॉल्व करते हैं जीरो सी जीरो कैंसेल दस से कम दस और ग्यारा बटे दस की प्यावर दो यानिकि 9000 11 वटे दस को दो बाल लेकेंगे और यहां देखिए देखिए है सौ उपर चले जाएंगे यहां पर हैर तीन नीचे जाएं कुछ भी कह सकते हैं चों मारा जीरो से जीरो कैंसे और नीचे एक बटे 30 रहेगा एक बटे 30 एकम 30 वरें 31 बटे कितना होगा हमारा 30 31 बटे 30 तेगी 30 से एक दो 30 कैंसे 3 से 3 तिरका 9 उपर कितना वाचा 11 इंटू 11 इंटू 31 इंटू 3 तो 11 11 12 13 से में सब्सक्राइब करें तीन इकम 3 तीन तेरका 9 अब इसका मुल्टिप्लाइब कर लें तो हमारा क्या जाएगा चप्रटी मिसद्ध है नो देए तीन से मिल्टिप्लाइब करेंगे तीन तीन दू निच थैंटीन नो से नो एकम नौ नौ दू इठारहा अधा यह नो एक तो क्या करेंगे इससे हम मूलदन को माइनस कर देंगे मूलदन नो हजार माइनस करेंगे गयार दुस्तरे पन से तीन पांच दो और गयारा मैसे नो माइनस हुए तो कतने दो यानि कि हमारा यानि चक्रवर्ति ब्याज कितना आ गया बाइस सो त्रेपन रुपए चली नेक्स्ट कोस्ण देखिए दस एयार रुपए का तीन वर्स का चक्रवर्ति ब्याज कितना होगा जबकि ब्याज की दर प्रतम बर्स चार प्रतिसाद दूतिय वर्स पांच प्रतिसाद तता तिरति ये बर्ष 6 प्रितिसायत हो देखिए जब भी इस तरह कुस्चन दिया हो तो अमने भी फॉर्मिला देखा था मिस्रदन का क्या होता है देखिए पी बन प्लास आरवन देखिए आरवन वटे सो की पावर नहीं आएगी इंटू बन प्लास आरटू वटे सो इंटू बन प्लास आरट्री वटे सो ये के चक्रवर्टी मिस्रदन का फॉर्मूला होता है एक्जाम में आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है आप डारेक्ट लिख सकते हैं दस अजार मूल दान बन प्लास आर कितनी है चार वटे सो इंटू बन प्लास आर टू पांच वटे सो इंटू अर्थरी च्छे बटे सो इसको सवलो करते हैं से चार दूनी आठ दो बच्चे बीस चार पंज बीस पांच से पांच दूनी दस और देखिए दो से कैंसर करते हैं दो तींच च्छे दो पन ने दस पचास देखिए यहां पर क्या हो गया नीचे 25 से 25 से 25 और 26 बटे 25 हो जाएगा इंटू नीचे 50 से 50 से 50 और तीन त्रेपन बटे 50 देखिए दो जीरो से दो जीरो पचीश से 25 चुक्त सो और देखिए कैंसर हो रहा है कुछ दो से दो दूनी चार उपर कतना बचा दो इंटू 26 इंटू 21 इंटू 3 पर नीचे 25 इंटू 21 इंटू 21 इंटू 21 इंटू 25 का बटेप्लाइब करने बाद में 33 का और नीचे 5 है यहीं देखिए 20 का करेंगे हम तो दो और पांच से म, दो से दो दूनी 4 दो पन ने 10, दो पांच चान नो यानकि 1092 है इसमें हम त्रेपन से मिल्टिप्लाइ कर रहा है तो तो कितना आएगा देखिए 3 दूनी 6 तो टाइन 927 आट आई 2 और तीन एकम 3 पांस से 5 दून 10 साथ आई 1 बाचनप 45 और 46 4-5 यानि कितना जाएगा 6 7 8 7 5 कित तो 87 28 6 ऊपर आजाएका और नीचे 5 है यानि कि यहाँ पर कितना आ जाएका हम्रा 578806 बटे 5 जे क्या है हमारा मिसर देन इसको यहीं पर रहने देते हैं यानि कि मिसर देन हम निकालना का चक्रवृति भ्याज तो इस से हम मिसर देन से मूल देन को माईनिस कर दें तो हमारा बटे 5 हैं 10,000 मूलदन माइनस कर दें तो मरक्या चक्रविटी ब्याज आजाएगा देखिए 5 से क्रोस मिल्टिप्लाइ करेंगे कितना हो जागे यहां पर 50,000 50,000 को हम 57,886 से माइनस करेंगे तो उपर कितना आएगा देखिए 5 और इससे माइनस करेंगे तो 7,886 आएगा उपर नीचे 5 हैं तो 5 से हम इसमें भाग दे दें पांचे कम पांच दो बचे 28 25 25 कितने बचे 37 35 35 कितने बचे 2 26 25 25 एक बचे 10 पांच दूनी 10 यानि कि हमारा चक्रतिव्याज कितना आ गया पंदरा सो पिचत्ता दसमला दो जीरो रोपाय लेकि कैलकुलेशन आपको उपा रहा है आप किस से कैंसल करते हैं और कितनी पांच की स्पीड में इसको सॉल्व करते हैं बाग इसकी केलकुलेसन जी होती है और कोस्टन भी सर लियरो तो ठीक है आज के लिए इतना है इस सच्छे को नेक्ष्ट वीडियों करते हैं अधी आज की वीडियों पुसंद में दो लाइक करते हैं और आपको कोई सवाल हो तो comment